सूर उदै परिवार ने रीवा के पत्रकारों को सम्मानित किया पत्रकारों से चर्चा के दोरान सूर उदै परिवार के मुखिया रागवेन सिंग गहरवार ने बताया आखिर किन वज़े से इस सूर उदै परिवार को बनाया गया है उनका कहना था समाज में जो जातिवात का बीज बोया जाता है उसे हम सब को ही दूर करना है और जब हम इसकी सुरुवात करेंगे तभी इसे दूर करेंगे हमारे ये परिवार इसी को दूर करने में लगा है अगर देश को बचाना है तो एजुकेशन में सुधार लाना पड़ेगा जब देश का युवा पढ़ेगा तभी वो इस देश के लिए कुछ कर पाएगा और हमारा देश आगे बढ़ेगा उन्होंने परिवरण को बढ़ावा देने पर जोड़ दिया उन्होंने कहा सभी को पेर लगाने चाहिए जो बहुत जरूरी है इससे हमारा परिवरण अच्छा रहेगा और हम सब स्वस्त रहेंगे आईए आपको दिखाते हैं उन्होंने और क्या क्या कहा यह बात हर विक्ति जानता है मेरा एक टैना फीज से है जिस समय हमारा जनम हुआ था हमें नहीं पता हमारी मम्मा हमको दूद पिला पानी तेकल पिलानी में असक्षम रही होगी जब बच्चे जब मम्मा का फीड नहीं हुआ होगा उस समय डॉक्तर क्या रिक्मेंट करता है कि हम इसको गाय का दूद पिलाए यह यह कहता है उस समय जब हमारा पेट खाली था जब हम रोया करते थे हम उस गाय के दूद से अपने पेट की दुट्टी किये मैंने फीज सब रहार किया जो आज कल्चर हट्टे जा रहा है हम रोज वोट पे देखते हैरी सकार पर शासन कब तक करीगी अब तक हम सार्कार और परशासत की नीप प्रसान संदिक शक्क्रावम जा करते हैं ने उन लिया उताले मिश्वा कि लिकाता।